तो दोस्तों आप से करिब कुछ समय पहले खबर यह निगल के रही है कि जो रूस है उसने अपने S500 इंटे कॉंटिनिटल बिलेस्टिग मिसाल डिफेन सिस्टम का एक पूरा एक्क्टिव वीडियो जारी किया है और जो आप लोग स्क्रीन पर फूटेश देख रहे हो यह फूटेश और रूस द्वारान रीज्ट की गई रूस के इंटे कौंटिनिटल ballistic missile defense system याने S500 की वो footage है जिसमें कि ये S500 missile defense system पूंड रूप सो operational दिख रहा है और दोस्तों अगर आप लोग को याद हो तो हमने अब सकर आप लोग को पांसरी के 6 माहिनों पहले एक वीडियो बना के होते थी जिसमें हमने आप लोग को इस S500 missile defense system वारे में जो कुछ मेडिया के हावाले से जानकारी निकल के थी उस जानकारी के according हमने आप लोग को इस S500 missile defense system वारे में थोड़ी बहुत जानकारिया दी थी लेकिन दोस्तों आपको हम ये बता दें कि जो United States of America है उसे एक हफ़ते पहले से ही पता था कि जो रूस है वो S500 missile defense system का नसिपिक footage जारी कर और ये इससे promote भी करवाएगा इसलिए जो अमेरिका उसने अपस्क्रीब तीन से लेके चार दूने पहले अपने पेट्रिटॉट missile defense system को अपग्रेट रखके उसे एडवांज जनेरेशन का missile defense system बताया था लेकिन अब रूस के इस S500 missile defense system को लेकि मार्केट में चर्चा सुरू हो कई है कि जो ये S500 missile defense system है ये तो अंतरिच के satellite और जो इंट्रकॉंटेनेंटल बैलिस्टिक मिसाल है उन्हें तो ये मार्के तो गिरा सकता है लेकिन लेकिन जो भविशी के होने बाले पांचीम पेड़ी के stealth लडाकुमन और जो पांचीम पेड़ी के bomber और पांचीम पाई गया या नहीं इस पर अब मार्केट हैं पूंट रूप से चर्चा शुरू हो गई है और आपको उता दें कि रूस ने अभी तक इस missile defense system को लेकि कोई ऐसा दावाय नहीं किया है कि जो ये missile defense system होने वाला है ये इस्टेटल लडाकुमन या फिर किसी anti-radition missile को मार गिरा पाता है या नहीं और उसका इस missile defense system को export करने कोई plan है या फिर नहीं